इस समय देश के कई इलाकों में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। इस मौसम में लोगों को कई बीमारियों के होने का खतरा रहता है। प्रेग्नेंट महिलाओं को भी इस समय अपनी सेहत का ध्यान रखने की ज़रूरत है। डॉक्टर बताते हैं कि इस समय गर्भवती महिलाओं को सर्दी और फ्लू की समस्या हो सकती है। चूँकि गर्भावस्था में इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाती है, इसलिए कई प्रकार के संक्रमण होने का खतरा रहता है। सर्दियों के दौरान कई वायरस काफ़ी एक्टिव रहते हैं और गर्भवती महिलाओं को फ्लू, Covid 19 समेत अन्य वायरल और बैक्टीरियल संक्रमणों का खतरा अधिक होता है। ये महिलाओं को ब्रोंकाइटिस जैसी जटिलताओं के विकास के उच्च जोखिम में डाल सकते हैं, जिससे निमोनिया हो सकता है। ऐसे मामलों में महिलाओं को गर्भपात, प्रीटर्म लेबर और स्टील बर्थ का खतरा रहता है। आइए जानते हैं कि इस मौसम में किस प्रकार की बीमारियाँ हो सकती हैं और इनसे बचाव के तरीके क्या हैं। इन लक्षणों को न करें नज़रअंदाज। अगर किसी गर्भवती महिला को खांसी, गले में खराश, नाक बहना, बदन दर्द, सिर दर्द, बुखार है तो इन लक्षणों को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। अगर बुखार अधिक समय तक बना रहता है और साथ में बलगम निकलता है तो डॉक्टर से परामर्श करना ज़रूरी है। इन वैक्सीन से करें बचाव। डॉक्टर के मुताबिक गंभीर बीमारी को रोकने के लिए गर्भवती महिलाओं को फ्लू, काली खांसी और Covid 19 के खिलाफ टीका लगवाना चाहिए। कोविड की तरह फ्लू की वैक्सीन भी अस्पतालों में उपलब्ध होती है। Covid 19 के खिलाफ टीकाकरण गर्भावस्था के दौरान कभी भी लिया जा सकता है, जबकि काली खांसी के खिलाफ टी डैप टीकाकरण गर्भावस्था के 27 से 36 सप्ताह के बीच दिया जाता है। यह सुनिश्चित सुनिश्चित करता है कि जन्म के बाद पहले कुछ महीनों तक बच्चे को काली खांसी न हो। सर्दियों में गर्भवती महिलाएँ ये सावधानियाँ बरतें। हाथों को बार बार गर्म साबुन वाले पानी से धोना चाहिए। नाक, आंख या मुँह को छूने से बचें। जुकाम या फ्लू वाले व्यक्ति के साथ भोजन करने से बचें। तौलिए साझा करने से बचें। घर और कार्यस्थलों पर सतहों को साफ रखें। संतुलित आहार, नियमित व्यायाम, पर्याप्त नींद लें। स्टीम इनहेलेशन लें और कमरे में ह्यूमिडिफायर का उपयोग करें। नेजल स्प्रे, वाष्प की मालिश करें। चाय में नींबू या शहद मिलाकर पिएं। गर्म पानी के गरारे करें और सोते समय तकिए का उपयोग भी करें। ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहिए Medical Mike. साथ ही हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।